बिहार के चार सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं और ऐसे में दो सीट काफ़ी हॉट सीट है, Imamganj और belaganj में नाक की लड़ाई है और लगातार जो राउंड की गिनती है वो कहीं ना कहीं अंतिम चरण पे है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं सीधे तौर पे कि किस प्रकार से गया कॉलेज प्रांगण में जो राउंड की गिनती है, Imamganj और belaganj में जो उम्मीदवार हैं उनकी गिनती, राउंड की गिनती लगातार बढ़ते जा रही है। belaganj में तीन राउंड की गिनती समाप्त हो चुकी है और Manorama Devi जो एनडीए की प्रत्याशी है उन्हें अभी तक 18,322 वोट और वहीं आरजेडी के उम्मीदवार विश्वनाथ यादव को तेरह हज़ार तीन सौ सड़सठ वोट और वहीं अमजद जन स्वराज के उम्मीदवार हैं उन्हें चार हज़ार आठ सौ बासठ वोट मिले हैं। और वहीं Imamganj की बात कर ली जाए तो Imamganj में पाँच राउंड की गिनती जो है वो समाप्त हो चुकी है और रोशन मांझी बीस हज़ार छियासी वोट मिले हैं। और वहीं एनडीए की उम्मीदवार यानी जीतन राम मांझी की बहू की बात कर ली जाए तो पाँचवें राउंड में उन्हें बीस हज़ार छः सौ तिरपन वोट और वहीं मोहम्मद अमजद जो जन स्वराज के उम्मीदवार हैं उन्हें पंद्रह हज़ार छः सौ आठ वोट मिले। तो सीधे तौर पे कहा जा सकता है कि Imamganj में स्थिति की बात कर ली जाए तो काफ़ी कांटों भरा मुकाबला है और रोशन मांझी और Deepa Manjhi में जो अंतर की बात कर ली जाए तो अब कुछ अंतर बचा है और जन स्वराज के जो उम्मीदवार हैं उन्होंने काफ़ी बेहतर अच्छा प्रदर्शन दिखाया है। पंद्रह हज़ार छः सौ आठ वोट उनको मिले और वहीं belaganj में लगातार Manorama Devi जो है वो बढ़त कहीं ना कहीं बनाए हुए और तीसरे राउंड में विश्वनाथ यादव पाँच हज़ार के मार्जिन में है। तो सीधे तौर पे कहा जा सकता है कि belaganj और Imamganj में जो लड़ाई है वो काफ़ी कांटों भरा है। belaganj से Manorama Devi लगातार विश्वनाथ यादव से आगे चल रही हैं और वहीं Imamganj की बात कर ली जाए तो Imamganj से लगातार रोशन मांझी जो राजद के उम्मीदवार थे वो लगातार आगे चल रहे थे, लेकिन पाँचवें राउंड में Deepa Manjhi जो जीतन राम मांझी की बहू है उन्होंने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन दिखाया है और दोनों के पाँचवें राउंड में अगर वोटों की बात कर ली जाए, मतगणना की बात कर ली जाए तो बीस हज़ार दोनों के मत हैं, कुछ वोटों का अंतर है। और वहीं जन स्वराज पार्टी की बात कर ली जाए तो जन स्वराज के जो उम्मीदवार जितेंद्र पासवान हैं उन्होंने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन, जितेंद्र पासवान जन स्वराज के उम्मीदवार हैं, उन्होंने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन दिखाया। ये तमाम आपको अप टू डेट दे रहे थे कि belaganj में तीसरे राउंड की जो मतगणना है वो समाप्त हो चुकी है और वहीं Imamganj में पाँचवें राउंड की मतगणना जो है वो समाप्त हो चुकी है और दोनों विधानसभा में जो उपचुनाव हो रहे हैं वो नाक की लड़ाई है और वहीं जीतन राम मांझी की बहू Deepa Manjhi लगातार अच्छा प्रदर्शन दिखा रही है और जैसे जैसे राउंड की गिनती बढ़ते जाएगी प्रत्येक अप टू डेट हम आपको देते जाएंगे। लेकिन कहा जा सकता है कि Imamganj और belaganj में जो लड़ाई है वो काफ़ी कांटों भरा है, लेकिन Manorama Devi लगातार belaganj में बढ़त बनाए हुए है, विश्वनाथ यादव पर लगातार भारी दिख रही है। और जो belaganj से मोहम्मद अमजद जो जन स्वराज के उम्मीदवार थे उनका प्रदर्शन काफ़ी खराब है। सहयोगी अनिल के साथ रोहित गया।